Hey guys, in this video, I am breaking down the best smartwatch in 2022 So guys, आप एक ऐसे smartwatch जून रहे हैं जो कि कम बजट के साथ साथ high-end smartwatches के features मिल सके and सबसे बड़ी बात आपका budget around 500 रुपीज है So don't worry, आज की इस वीडियो में मैंने अपनी इस लिस्ट में ऐसे ही तीन बहतरीन smartwatches को लिया है जिन में आपको कमाल की premium design के साथ साथ अच्छे खासे features देखने को मिल चाहेंगे So guys, वीडियो में अट तक बने रहे हैं बागे अगर अभी तक आपने हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो guys, subscribe कर दीजिए जिससे कि आपको इसी तरह की videos देखने को मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को So guys, list में नमर 3 पे आने वाली smartwatch आपको Razer की तरफ से ID.116 Plus देखने को मिलती है Guys, सबसे पहले ये smartwatch कम budget में आने वाली one of the best smartwatch है जिसमें वो सभी features देखने को मिलते हैं जो high-end smartwatches में आते हैं ये एक 1.2 इंच की HD touchscreen smartwatch है जिसमें कई तरह के different features like SPO2, heart rate, activity tracker जैसे कई features देखने को मिल जाते हैं Special features में यहाँ पे आपको one day battery life, multiple watch faces, different sports modes and सबसे बढ़िया 6 months की warranty देखने को मिलती है बात करें इसकी price की तो ये आपको around 350 रुपीज में Amazon पर देखने को मिल चाहेगी So guys इस price निच में ये smartwatch भी काफी बढ़िया है अगर आप इसे खरीदना चाहे तो link नीचे description में डाल रखिए वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं अभी guys list में नमर 2 पे आने वाली smartwatch आपको again ID 116 Plus देखने को मिल जाती है अब आप सोच रहे होंगे कि ये smartwatch पहले वाली smartwatch है बट ऐसा बिलकुल नहीं है यहाँ पे आपको कुछ features extra मिल जाते हैं बाकि ये भी एक 1.3 इंच की touch display के साथ में आने वाली smartwatch है जसमें ये smartwatch bezel-less design and slim body के साथ में आती है features में यहाँ पे आपको heart rate, spo2, sleep monitor, activity tracker, sports mode जैसे कई multiple features मिल जाएंगे और गई सबसे बढ़िया यहाँ पे आपको water assistance के साथ में single charge पर 1.5 days की battery life provide करता है warranty वही 6 months की देखने को मिलती है बात करें इस smartwatch की price की तो यह आपको around 499 रुपीज में Amazon पर देखने को मिल जाएगा सो guys इस price range में ये smartwatch भी काफी बढ़िया है अगर आप इसे खरीना चाहें तो link नीचे description में डाल रखिए वहां से जाके आप इसे easily check out कर सकते है guys last number 1 पर आने वाली smartwatch आपको creative design storm की तरफ से y68 देखने को मिलती है अभी ही ये smartwatch इस price range में आने वाली one of the best smartwatch है यहाँ पर आपको multiple features के साथ साथ design and build quality भी काफी premium देखने को मिलती है डिस्प्ले में आपको 1.3 इंच की HD touchscreen देखने को मिल जाती है जिसमें काफी बड़ी आप peak brightness देखने को मिल जाएगी वागी के सबी features like heart rate, spo2, sleep monitor, activity tracker जैसे कई features Sam मिल जाते है overall ये smartwatch आपकी सारी needs को पूरा करता है बात करें इसकी price की तो ये आपको around 650 रूपीज में Amazon पर देखने को मिल जाएगा लेकिन ये smartwatch sales में around 500 की करीब देखने को मिलती है so guys इस price दिंच में ये smartwatch भी काफी बढ़िया है अगर आप इसे खरीदना चाहे तो link नीचे description में डाल रखिये वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते है so guys smartwatch खरीदने का अगर आपको कोई different criteria हो तो आप हमारी playlist को जाके check कर सकते है वहाँ पे आपको अलग-अलग price दिंच के साब से अलग-अलग smartwatch दिखने को मिल चाहेगी बागी guys आज की इस वीडियो में इतना ही हम मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए gadget के साथ में झालग-अलग-अलग झाल